नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Biology यानी कि जीव विज्ञान। और देखिए इस वीडियो में हम जीव विज्ञान के उन सभी प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो देखिए इस वीडियो में जितने प्रश्नों पर हम डिस्कस करेंगे ये सभी के सभी आपके आगामी परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान देखते रहिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है इस वीडियो के pdf की लिंक मिल जाएगी। तो पहले पूरा वीडियो देख लीजिए, उसके बाद जो है pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए अगर आप इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए, इससे आपको मेरे अगले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाएगा। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखिए वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो इसको मैं चाहता हूँ कि आप लाइक करके शेयर जरूर कर दिए ताकि और छात्र भी इसको देख के इस वीडियो से लाभान्वित हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसके द्वारा होती है। तो देखिए जो वाष्पोत्सर्जन होता है इसको अंग्रेजी में हम कहते हैं ट्रांसपीरेशन। और ट्रांसपीरेशन यानी कि वाष्पोत्सर्जन की क्रिया पौधों में स्टोमेटा यानी कि रंध्र के द्वारा होती है। और देखिए जो आपका स्टोमेटा यानी कि रंध्र होता है ये पौधों के ऊपरी त्वचा पे पाया जाता है। और देखिए अगर आप माइक्रोस्कोप से देखें तो आपको कुछ इस प्रकार की संरचना दिखेगी स्टोमेटा यानी कि रंध्र की। तो ये सभी चीज़ याद रखना है, लेकिन सबसे पहले क्या याद रखना है कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया जो है ये स्टोमेटा यानी कि रंध्र के द्वारा होती है। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि लाइकेन क्या है। देखिए लाइकेन जो होता है ये आपका एक सहजीवी होता है। और देखिए सहजीवी शब्द का अंग्रेजी में मतलब होता है सिम्बियोटिक। और देखिए सिम्बियोसिस यानी कि सहजीविता के बारे में आपने पढ़ा होगा। क्या होता है कि दो जीव जो है एक साथ मिलकर एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं सिम्बियोटिक रिलेशनशिप में। तो जो आपका लाइकेन होता है ये आपका एक सहजीवी होता है। और इसमें कौन कौन से ऑर्गेनिज्म जो है एक साथ रहते हैं। देखिए पहला होता है एक फंगस यानी कि एक कवक, और दूसरा आपका एक एल्गी यानी कि शैवाल होता है। तो एक कवक और एक शैवाल जो है ये साथ में रहते हैं सिम्बियोटिक रिलेशनशिप में, और ये जो है फॉर्म करते हैं फिर लाइकेन का, ठीक है। तो लाइकेन जो है ये एक सहजीवी है, और जो है लाइकेन जो है आपका ये एक सिंगल ऑर्गेनिज्म है, ये चीज़ याद रखना है। लाइकेन में जो है आपके दो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म एक साथ रहते हैं, एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। और इनमें पहला आपका एक फंगस यानी कि कवक होता है और दूसरा आपका एक एल्गा यानी कि शैवाल होता है। तो लाइकेन के बारे में ये बेसिक पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए तीसरा प्रश्न आपका है कि निम्न में से कौन सा परजीवी पौधा है। तो देखिए इनमें से जो आपका अमरबेल है, ठीक है, तो अमरबेल एक परजीवी पौधा है। देखिए ये प्रश्न बहुत ही कॉमन है सभी परीक्षाओं के लिए, सभी परीक्षाओं में पूछा गया है। तो याद रखना है कि जो आपका अमरबेल है ये एक पर, परजीवी यानी कि पैरासाइट पौधा है, ठीक है। और देखिए परजीवी यानी कि पैरासाइट का मतलब क्या होता है। देखिए परजीवी का मतलब होता है कि दूसरे जीवों पर आश्रित जीव। तो देखिए जो आपका अमरबेल है ये आपका पैरासाइट यानी कि परजीवी का उदाहरण तो है, लेकिन इसके साथ में दो और चीज़ें एग्जाम में पूछी गई हैं, जू के बारे में और किलनी के बारे में। देखिए जो जू होता है इसके बारे में आप जानते होंगे, आपके सर में पाया जाता है जू, और ये जो है आपके सर में रहकर आपका खून चूसता है और ये आपके ऊपर जो है पूरी तरीके से निर्भर रहता है। तो मैंने क्या बताया कि परजीवी का मतलब होता है दूसरे जीवों पर आश्रित जीव, ठीक है। तो जो आपका ये जू होता है, ठीक है, आपके सर में रहता है और ये आपके ऊपर जो है पूरी तरीके से आश्रित होता है, आपका खून चूस कर जो है ये अपना भोजन करता है।
और दूसरा उदाहरण आपका किलनी का। देखिए किलनी जो है ये जानवरों के मुलायम अंगों से चिपट कर उनका खून चूसता है और ये अपनी ज़िंदगी वहाँ पे काटता है, ठीक है, अपना भोजन वहाँ से लेता रहता है। तो आप जो है इस चीज़ को एक लाइन में याद कर लीजिए कि अमरबेल, जू और आपका जो किलनी होता है, ठीक है, ये तीनों जो है परजीवी यानी कि पैरासाइट के उदाहरण हैं। और पैरासाइट यानी कि परजीवी क्या होता है? परजीवी का मतलब होता है दूसरे जीवों पर पूरी तरीके से आश्रित जीव। और देखिए चौथा प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान सुनिएगा सारे फैक्ट को। देखिए चौथा प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा मृतोपजीवी पौधा है? तो देखिए इनमें से जो आपका कुकुरमुत्ता है यानी कि मशरूम है, ये आपका मृतोपजीवी पौधे का एक प्रकार है। और देखिए मशरूम से आप परिचित होंगे, आपने सड़ी गली लकड़ियों पर बरसात में देखा होगा कुछ इस प्रकार की संरचनाएं उग जाती हैं, तो ये आपका मशरूम यानी कि कुकुरमुत्ता है। और देखिए एक खास बात है कि जो आपका ये कुकुरमुत्ता यानी कि मशरूम होता है, ये एक प्रकार का कवक यानी कि फफूंद होता है और इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं फंजाई, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको कहीं भी एग्जाम में देखने को मिल जाए फफूंद शब्द या फिर कवक शब्द या फिर अंग्रेजी में फंजाई शब्द, ठीक है, तो ये तीनों जो है एक ही चीज़ की बात हो रही है, वहाँ पे ये चीज़ समझ आइएगा। और देखिए एक खास बात है कि जो आपके मृतोपजीवी पौधे होते हैं, ये अपना भोजन जो है ये सड़े गले और मृत कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं। तो याद रखना है कि मृतोपजीवी पौधे सड़े गले और मृत कार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। और यहाँ पे हमने इसका उदाहरण के लिया है कुकुरमुत्ते का यानी कि मशरूम का। तो मशरूम जो है ये एक प्रकार का ऐसा पौधा है जो कि अपना भोजन जो है ये सड़े गले और मृत कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करेगा। और देखिए जो आपके कवक होते हैं, ठीक है, यानी कि जो फफूंद होते हैं जिसको अंग्रेजी में हम फंजाई कहते हैं, तो इनके बारे में एक उदाहरण है कि संसार के प्रारंभ से ही ये दुनिया में उपस्थित हैं, क्योंकि ये जितने भी सड़े गले पदार्थ हैं उन्हीं पर ये उगते हैं, ठीक है। तो ये सभी एक्सटर्नल जानकारी आपको याद रखना है मृतोपजीवी के बारे में, और याद रखना है कि कुकुरमुत्ता जो है आपका एक मृतोपजीवी पौधा है। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक बीजपत्री पौधे यानी कि मोनोकाट की एक विशेषता है। तो देखिए एग्जाम में ये दोनों टर्म देखने को मिलते हैं कि एक बीजपत्री पौधा क्या होता है या फिर जो आपके मोनोकाट पौधे होते हैं ये क्या होते हैं। तो एक बीजपत्री और मोनोकाट जो है ये दोनों एक ही टर्म है, ठीक है। एक बीजपत्री को हम अंग्रेजी में कहते हैं मोनोकाट। तो जो मोनोकाट होता है यानी कि एक बीजपत्री पौधा होता है, इसके बीज की यानी कि इसके सीड्स की एक विशेषता होती है कि इसका जो सीड यानी कि बीज होता है इसमें एक ही बीजपत्र यानी कि कॉटिलिडन पाया जाता है। और देखिए छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन द्विबीजपत्री पौधे यानी कि डाई कॉटिलिडन की एक विशेषता है। तो देखिए जो आपके डाई कॉटिलिडन यानी कि द्विबीजपत्री पौधे होते हैं, इनके जो बीज यानी कि सीड्स होते हैं इनमें दो बीज पत्र पाए जाते हैं। उदाहरण के तौर पे आप चने का एक बीज ले लीजिए, उसको तोड़िए तो उसमें जो है आपको कुछ इस प्रकार से दो बीज पत्र यानी कि दो कॉटिलिडन दिखेंगे, यानी कि दो दाल दिखेंगे उसमें। तो याद रखना है कि जो द्विबीजपत्री होते हैं इनकी विशेषता होती है कि इनमें जो है दो बीज पत्र पाए जाते हैं और इसका एक उदाहरण है आपका चना। और देखिए सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन स्वपोषी होते हैं। तो देखिए जो आपके प्लांट्स यानी कि पौधे होते हैं ये आपके स्वपोषी होते हैं। और देखिए स्वपोषी को अंग्रेजी में हम कहते हैं ऑटोट्रॉप्स और इसको जो है अंग्रेजी में हम प्रोड्यूसर यानी कि उत्पादक के नाम से भी जानते हैं। तो जो आपके पौधे होते हैं ये आपके स्वपोषी यानी कि ऑटोट्रॉप्स होते हैं और ऑटोट्रॉप्स को हम फूड चेन में कहते हैं प्रोड्यूसर यानी कि उत्पादक।
देखिए जो पौधे होते हैं ये क्या करते हैं, जो आपके सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, तो सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को जो आपका सनलाइट होता है यानी कि सूर्य का प्रकाश होता है, इसकी उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर और कुछ जल को यानी कि वाटर को लेकर ये क्या करते हैं, सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड में कन्वर्ट करके अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो है बायोलॉजिकल जो डेफिनेशन है मैंने आपको बता दिया। तो याद रखना है कि जो आपके स्वपोषी होते हैं अपना भोजन खुद बनाते हैं और इसका उदाहरण आपका है पौधा यानी कि प्लांट्स, ठीक है। और प्लांट्स को जो हम इसलिए ऑटोट्रॉफ कहते हैं अंग्रेजी में, और साथ ही में इसको फूड चेन में यानी कि खाद्य श्रृंखला में उत्पादक के नाम से जाना जाता है। और देखिए आठवां प्रश्न है कि पौधों की पत्तियों द्वारा जल का वाष्प के रूप में निकलना क्या कहलाता है। देखिए ये प्रश्न बहुत ही कॉमन है, एग्जाम में कई बार पूछा चुका है, तो ध्यान सुनिएगा। देखिए इस क्रिया को हम कहते हैं वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपीरेशन। तो याद रखना है कि पौधों की पत्तियों के द्वारा जल का वाष्प के रूप में जो निकलना कहलाता है वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपीरेशन। और देखिए नौवां प्रश्न है कि टच मी not पौधे को क्या कहते हैं। देखिए ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा गया, मैंने इसलिए जो है इसको इंक्लूड कर दिया है। तो देखिए जो टच मी not पौधा होता है इसको हम कहते हैं छुई मुई, और इसको देखिए कुछ लोग लजैना के नाम से भी जानते हैं। तो कई सारे कॉमन नेम है, हर जगह जो है अलग अलग नाम से बुलाया जाता है, लेकिन आपको जो है एग्जाम में छुई मुई और टच मी not ही मिलेगा। तो याद रखना कि टच मी not ये आपका जो छुई मुई नामक पौधा है, ठीक है, इसी को हम कहते हैं। और ये पौधा आपने देखा भी होगा, इसको जब आप टच करते हैं तो इसकी पत्तियाँ जो है ये सिकुड़ जाती हैं, इसलिए इसको टच मी not कहते हैं, यानी कि छुई मुई कहते हैं। और देखिए दसवां प्रश्न है कि पित्त रस का निर्माण किस अंग के द्वारा होता है। ये भी बहुत कॉमन क्वेश्चन है एग्जाम का। देखिए जो आपका पित्त रस है इसका निर्माण जो है ये लीवर में होता है। देखिए कई लोग पित्ताशय पे टिक कर देते हैं, लेकिन वो गलत है। आपको बता दूं फिर से कि पित्त रस का निर्माण जो है आपका लीवर यानी कि यकृत करता है। और देखिए जो आपका जो पित्त रस होता है इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं बाइल या फिर गाल, ठीक है। तो बाइल या गाल जो होता है ये पित्त रस का अंग्रेजी नाम है। और देखिए ये एक डार्क ग्रीन या फिर येलोइश ब्राउन फ्लूइड होता है जो कि लीवर के द्वारा उत्पन्न होता है, ठीक है, जो आपके जितने भी वर्टिब्रेट्स होते हैं उनके अंदर। तो आपने जान लिया कि जो आपका पित्त रस है आपका लीवर में निर्मित होता है। और देखिए ये लीवर में बनता तो है, लेकिन ये स्टोर कहाँ पे होता है। देखिए ये स्टोर होता है आपका जो गाल ब्लैडर यानी कि पित्ताशय होता है वहाँ पे। लीवर में जो है आपका कंटिन्यूसली यानी कि लगातार जो है आपका पित्तरस बनते रहता है और ये बनने के बाद जो है गाल ब्लैडर यानी कि पित्ताशय में जाता है और पित्ताशय में जाने के बाद जो आपका जो पित्तरस होता है यानी कि जो आपका बाइल होता है ये वहीं पे गाढ़ा होता है और उसके बाद जहाँ पे यूज करना होता है वहाँ पे चला जाता है। तो जो आपका बाइल यानी कि पित्तरस होता है इसका कार्य क्या होता है इसको भी जान लेते हैं हम। और इसके लिए हम थोड़ा सा डायग्राम में चलते हैं। देखिए आपका ह्यूमन बॉडी है और देखिए आपने सुना होगा कि हमारे शरीर के अंदर जो है दो प्रकार की आंतें पाई जाती हैं। पहला है लार्ज इंटेस्टाइन जिसको हम बड़ी आंत के नाम से जानते हैं, और दूसरा आपका है स्मॉल इंटेस्टाइन जिसको हम छोटी आंत के नाम से जानते हैं। तो अभी हम छोटी आंत में घुसते हैं। देखिए हम क्या करते हैं, जब खाना खाते हैं तो जो हमारे फैटी चीज़ें होती हैं हमारे शरीर में, जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाती हैं खाने के बाद, तो उन्हीं सभी फैटी चीज़ों को, ठीक है, डाइजेस्ट करता है जो आपका पित्त रस यानी कि बाइल होता है ये। तो याद रखना है कि जो बाइल यानी कि जो आपका पित्त रस होता है इसका कार्य होता है छोटी आंत के अंदर जितने भी आपके लिपिड्स हैं यानी कि जितने भी फैटी चीज़ें हैं उन सभी का पाचन करना। तो ये सभी जानकारी याद रखना है आपको। और देखिए एक लाइन में फिर से मैं आपको बताऊंगा सारी चीज़ें ताकि आपको हमेशा के लिए याद हो जाए। तो ध्यान सुनिएगा। देखिए पित्त रस का निर्माण होता है लीवर में और लीवर में इसका लगातार निर्माण होते रहता है। और उसके बाद जो है ये जाता कहाँ पे है, जो आपका पित्ताशय यानी कि गाल ब्लैडर होता है वहाँ पे। तो गाल ब्लैडर में आपका जो आपका पित्त रस होता है यहाँ पे जाने के बाद जो है ये गाढ़ा होता है और उसके बाद ये, ये उपयोग में लाया जाता है। कहाँ पे, जो हमारी छोटी आंत है वहाँ पे। किस कार्य में, जो आपका फैट वगैरह होते हैं, जो आपके खाद्य सामग्री में आप जो है तैलीय चीज़ें लेते हैं यानी कि वसीय चीज़ें लेते हैं, यानी कि वसा का पाचन कर, करता है आपका जो आपका पित्त रस है ये, ठीक है, छोटी आंत में। तो ये सभी चीज़ें आपको याद रखनी है। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक मानव दांत का प्रकार है। तो देखिए जो हमारे मनुष्य का दांत है, ठीक है, यानी कि ह्यूमन का दांत होता है, ये कई प्रकार का होता है और इनमें से एक प्रकार है कृतंक, दूसरा है रत्नक और तीसरा है चमड़क। तो ये तीनों ही जो है मानव दांत के प्रकार हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और देखिए बारहवां प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। अगर आपने अपनी ज़िंदगी में कम से कम दस एग्जाम दिए होंगे तो कम से कम दो परीक्षाओं में ये प्रश्न आपको देखने को मिला होगा। देखिए ये प्रश्न है कि दांतों की कठोरता का कारण क्या होता है। तो देखिए जो हमारे दांत होते हैं इनकी कठोरता का कारण होता है इनेमल। और देखिए जो आपका इनेमल होता है ये कहाँ पे पाया जाता है, ये देखिए ये आपका दांत का एनाटमी है, ठीक है। तो दांत का ये एनाटमी है और इसमें देखिए जो आपका ये दांत का जो सबसे ऊपरी परत दिख रहा है सफ़ेद वाला, ठीक है, क्लोजअप का प्रचार जब आता है तो चमचमाते हुए दांत आपको जो है जिसके कारण दिखते हैं वो आपका इनेमल होता है, ठीक है। जो इनेमल होता है ये दांत का सबसे ऊपरी परत होता है। तो इनेमल के कारण ही दांतों की कठोरता होती है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए तेरहवां प्रश्न है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो देखिए इंसुलिन की कमी से आपका मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ नामक एक रोग होता है, ठीक है। और देखिए एग्जाम में एक और कॉमन प्रश्न पूछा गया है कि इंसुलिन जो है ये कहाँ पे प्रोड्यूस होता है। तो देखिए हमारा जो शरीर होता है तो हमारे शरीर में एक ऑर्गन पाया जाता है, इसका नाम है पैनक्रियाज। और देखिए पैनक्रियाज में कई सारे सेल्स पाए जाते हैं, अल्फा बीटा डेल्टा, ठीक है। तो उन सबसे मतलब नहीं है, हमें केवल बीटा सेल्स से मतलब है। तो जो पैनक्रियाज का बीटा सेल्स होता है यही बीटा सेल्स प्रोड्यूस करता है इंसुलिन को। तो एक लाइन में फिर से बताऊंगा, आप ध्यान से सुनिएगा, दिमाग में फिट कर लीजिएगा। देखिए इंसुलिन की कमी से मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ नामक रोग होता है। और इंसुलिन कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, हमारा जो पैनक्रियाज होता है उसके बीटा सेल्स के द्वारा। और देखिए इंसुलिन का कार्य क्या है हमारे शरीर में ये भी जान लीजिए। देखिए जो आपका इंसुलिन होता है, जो हमारा ब्लड होता है, ठीक है, तो ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल है उसको कंट्रोल करता है इंसुलिन। देखिए कभी कभी होता क्या है, जिनको अगर डायबिटीज़ हो गया है यानी कि मधुमेह हो गया है तो उनका जो बीटा सेल्स है ये जो है इंसुलिन का प्रोडक्शन बंद कर देता है या फिर बहुत ही कम कर देता है और ये उतना इंसुलिन नहीं दे पाता है हमारे ब्लड में जितने में जो है ग्लूकोज का पाचन हो पाए। तो हमें क्या होता है, जब अगर हमें डायबिटीज़ हो गया तो हमें जो है बाहर से इंसुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है इस ब्लड ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करने के लिए। तो ये कार्य होता है इंसुलिन का, इसको याद रखिएगा।
और देखिए चौदहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विटामिन की कमी से होता है? तो देखिए विटामिन की कमी से होता है आपका बेरी बेरी, और बेरी बेरी होता है आपका विटामिन बी वन की कमी से, ठीक है। देखिए बेरी बेरी जो है ये दो प्रकार का होता है। पहला आपका होता है जो आपका वेट बेरी बेरी, ठीक है, पहला आपका वेट बेरी बेरी होता है और दूसरा होता है ड्राई बेरी बेरी। देखिए जो आपका जो वेट बेरी बेरी है ये आपका जो हार्ट है यानी कि जो आपका दिल है, ठीक है, तो दिल के सर्कुलेटरी सिस्टम को यानी कि जो आपका परिसंचरण तंत्र है उसको जो है प्रभावित करता है। और जो आपका दूसरा वाला जो आपका बेरी बेरी है जिसको हम कहते हैं वेट बेरी बेरी, ये वेट बेरी बेरी जो है ये आपका हार्ट फेलियर यानी कि जो आपका दिल है इसको फेल करता है, ठीक है, यानी कि हार्ट फेलियर काज होता है जो आपका वेट बेरी बेरी है इसके कारण। तो बेरी बेरी के बारे में इतना डिटेल में आपको नहीं जानना, बस आपको मैंने ऐसे ही बता दिया है ताकि आपको जो है जानकारी है कि हमारे शरीर में क्या हो रहा है, किसकी कमी से हो रहा है। तो अभी आपको याद रखना है कि जो आपका बेरी बेरी है आपका विटामिन बी वन की कमी से होता है और ये एक जो है विटामिन की कमी से होने वाला रोग है। और देखिए पंद्रहवां प्रश्न है कि पौधों में जल तथा खनिज लवणों का संवहन कौन करता है? तो देखिए पौधों में जो आपका जल होता है और जो आपके मिनरल्स होते हैं यानी कि खनिज लवण होते हैं उनका संवहन किया जाता है जाइलम के द्वारा। और देखिए मैं आपको एक कोड वर्ड बता रहा हूँ, इसको याद रखिएगा। देखिए जाइलम जो है ये सब ज से है, ठीक है, और ज से आपका जल भी है, तो जाइलम जो है ये जल का संवहन करेगा जो आपके पौधे होते हैं उनमें, ठीक है। और साथ ही जो खनिज लवण है ये भी आपके जो है पानी के साथ साथ जो है यानी कि जल के साथ साथ पौधे में पहुंचेंगे, तो जल और खनिज लवण का संवहन कौन करेगा? जाइलम। और देखिए फ्लोएम की बात करें, देखिए फ्लोएम में आपका फ शब्द है, ठीक है, तो फ्लोएम में फ शब्द है, फ से होता है फूड, तो फ्लोएम जो होता है ये आपका फूड का संवहन करता है पौधों में। तो देखिए इसको एक लाइन में बता रहा हूँ, दिमाग में फिट कर लीजिए। देखिए जाइलम जो ये पौधों में जल और खनिज लवण का संवहन करता है और जो आपका फ्लोएम होता है ये आपका पौधों में फूड का यानी कि भोजन का संवहन करता है पूरे पौधों में, ठीक है। और इसका स्ट्रक्चर देखना है तो इसका स्ट्रक्चर आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी जान लीजिए अपनी जानकारी के लिए। अगर आप किसी भी पौधे को काटेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर दिखेंगे उनमें पोर्स टाइप के, और इनमें जो आपका फ्लोएम और जाइलम और जो आपका कैम्बियन है, कैम्बियम है, इस प्रकार का स्ट्रक्चर दिख जाएगा। जो लोग Biology होंगे उनको जो है समझ में आ गया होगा, जो नहीं है उनको और अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा ये चीज़। और देखिए सोलहवां प्रश्न है कि वे पौधे जो मरुस्थल में उगते हैं क्या कहे जाते हैं? देखिए ये भी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। देखिए जितने भी प्लांट्स आपके मरुस्थल में उगते हैं उनको कहते हैं जेरोफाइट। तो जो आपका कैक्टस है, ठीक है, ये कैक्टस जो आपका ये बेस्ट एग्जाम्पल है जेरोफाइट्स का, यानी कि जो आपके मरुस्थली पौधे हैं उनका। और देखिए सत्रहवां प्रश्न है कि किन पौधों की पत्तियाँ जो है ये कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती हैं? तो देखिए जितने भी आपके मरुस्थली पौधे हैं इनके जिनकी जो पत्तियाँ होती हैं ये कांटे के रूप में रूपांतरित हो जाती हैं। तो कैक्टस का जो लीफ होता है, ठीक है, कैक्टस में आपने देखा होगा उसमें जो कांटे होते हैं तो कांटा ही जो है ये पत्ती होता है, वो जो है पानी की बचत करने के लिए जो है कांटों में रूपांतरित हो जाता है। तो एक लाइन में फिर से बताता हूँ कि जितने भी आपके मरुस्थली पौधे होते हैं इनकी पत्तियाँ जो है ये कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती हैं। और इसका बेस्ट एग्जांपल आपका कैक्टस है। आपने कैक्टस में देखा होगा, कैक्टस में पत्तियाँ ना होकर उसमें कांटे दिखते हैं आपको, तो वो कांटा नहीं होता है, वो आपका पत्तियाँ होती हैं जो कि कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती हैं।
और देखिए अठारहवां प्रश्न है कि पौधों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो देखिए जो आपके प्लांट्स होते हैं यानी कि पौधे होते हैं, इनकी कोशिका भित्ति यानी कि जो सेल वॉल होता है ये आपका सेलुलोज से बना होता है। तो एक लाइन में फिर से बता दूँ कि जो पौधों की कोशिका भित्ति यानी कि जो पौधों का सेल वॉल होता है ये सेलुलोज से बना होता है। और ये प्रश्न जो है कई बार एग्जाम में पूछा गया, इसको याद रखिएगा। और देखिए उन्नीसवां प्रश्न है कि पत्तियों का रंग हरा किसके कारण होता है? तो देखिए जो आपकी पत्तियां होती है पौधों की, इसका रंग हरा होता है क्लोरोफिल के कारण। और ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, मैक्सिमम लोगों को पता होगा, केवल पाँच परसेंट लोगों को ये चीज़ नहीं पता होगी। तो अभी आपको क्या याद रखना है, मैं चाहता हूँ कि हंड्रेड परसेंट लोग ये चीज़ जानें। आपको याद रखना है कि जो पत्तियाँ होती हैं पौधों की, इनका रंग जो हरा होता है ये क्लोरोफिल के कारण होता है। और देखिए बीसवां प्रश्न है कि मेढक किस प्रकार का जानवर है? देखिए बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है वनडे एग्जाम्स का। तो देखिए जो मेढक होता है ये आपका एक उभयचर यानी कि एम्फीबियन होता है। देखिए ये हर प्रकार के एग्जाम में पूछा गया है। तो आपका जो मेढक होता है ये आपका उभयचर होता है। और देखिए उभयचर क्या होता है मैं बता देता हूँ। देखिए उभयचर का मतलब ये जो है जल पे भी रहे और ये स्थल पे भी रहे, ठीक है, जल में भी रहे और स्थल में भी, यानी कि पानी में भी रहे और ये जो है ज़मीन पर भी घूमे, तो इनको जो हम कहते हैं एम्फीबियन यानी कि उभयचर। तो ये थे आपके Biology के 20 ऐसे प्रश्न जो आपके सभी परीक्षाओं में जो है कॉमन है, सभी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इनको आप तैयार रखिए क्योंकि आपके जितने भी आगामी परीक्षाएं हैं सब में जो है ये पूछे जा सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत और ऑटोमेटिक मिल जाए। तो वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। All the best for all your upcoming examination. Thank you.